कौन कहता है आसमां में सुराख नहीं हो सकता, एक पत्थर तबीयत से उछालो तो यारो। इन पंक्तियों को चरितार्थ कर रहे हैं सतना के वो युवा जिन्होंने समाज सेवा के क्षेत्र में एक नई नजीर पेश की है। नमस्कार, मैं हूं महेंद्र पांडे और आप देख रहे हैं एमपी वॉच। आज हम आपको छात्र छात्राओं की एक ऐसी युवा टोली से मिलाएंगे जिन्होंने अब तक हजारों लोगों को रक्तदान कराया, इसके साथ साथ गरीबों को कपड़े वितरित किए, कोरोना के दौरान गांव-गांव जाकर लोगों को कोरोना से बचने के लिए जागरूक किया। आपको जानकर हैरानगी होगी कि इस युवा टोली को ना तो सरकार की ओर से कोई बजट मिलता और ना ही कोई सैलरी। इस युवा टोली में 80% छात्र छात्राएं हैं जो आपस में कंट्रीब्यूशन करते हैं और गरीबों की मदद करते हैं। क्या है इस टोली की खास बात, आप देखिए हमारी ये स्पेशल रिपोर्ट। अब हम पहुंच चुके हैं उस युवाओं की टोली के बीच जो समाज सेवा के लिए मिसाल बन चुकी है। आप देख सकते हैं इन लोगों के अंदर कैसा उत्साह है, कैमरे को देखते ही अपना उत्साह प्रकट करने लगे हैं। हम इनसे बात करने की कोशिश करेंगे, एक एक युवा से बात करेंगे। आप देख सकते हैं कैमरे में किस कदर ये लोग उत्साहित हो चुके हैं। चलिए करते हैं इनसे बातचीत। आपका नाम?
अंकित शर्मा।
अंकित जी, बताइए आपकी ये आरंभ जो टोली है इसको गठित करने का कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में कैसे आया?
मेरे दिमाग में कॉन्सेप्ट इसका तब आया जब मैंने देखा किस प्रकार से ज़रूरतमंद लोग हैं जो कि हॉस्पिटलों में भटक रहे हैं, कई ऐसे ज़रूरतमंद हैं जो ब्लड के लिए भटक रहे हैं, कुछ ऐसे ज़रूरतमंद हैं जो इलाज के लिए भटक रहे हैं, वृद्ध हैं, वो पड़े हैं, उनको ना कोई देखने वाला है ना कोई उनकी सुनने वाला है। तब से हमें ये लगा कि हमें एक ऐसी अपनी टीम बनानी चाहिए, इस प्रकार से इन्हें ब्लड दिलवाना चाहिए और इस जो वृद्ध जन बेचारे पड़े हैं उन्हें हम उठाकर उन्हें एक सही इलाज तो दिलवा पाएँ।
आपने छात्र छात्राओं को ही इसमें शामिल किया, आप चाहते थे इसमें जनप्रतिनिधियों को या समाज सेवियों को भी शामिल कर सकते थे, लेकिन आपने छात्र छात्राओं का ही चयन क्यों किया?
क्योंकि सर मुझे कहीं ना कहीं लगा जो युवा है वही देश को बदल सकता है, मेरी ऐसी सोच है, क्योंकि मैं हमेशा से स्वामी विवेकानंद जी से प्रेरित रहा हूँ और मुझे ऐसा लगा कि कहीं ना कहीं हम इस प्रकार से युवा हमारे साथ आए शहर के कि हम जब करेंगे तो हमसे कई और युवा भी प्रेरित होंगे, क्योंकि हमारे देश की पहचान ही युवा है। लेकिन आज हम देख रहे हैं कि हमारे देश के युवा कहीं ना कहीं नशे और इस प्रवृत्ति में जा रहे हैं। तो मेरी एक ये सोच थी कि हम ऐसे युवा जब अपने शहर में कुछ ऐसा करेंगे तो कहीं ना कहीं उन युवाओं के अंदर भी परिवर्तन आएगा।
आपके इस टोली की सबसे बड़ी तीन उपलब्धियां आप हमारे दर्शकों को बताएं।
मैं अपनी टोली की सबसे बड़ी तीन उपलब्धियों में से सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा रक्तदान है, जो सर हमने पंद्रह सौ पचासी रक्तदान अभी हमने करवा चुके हैं अपने पूरे ज़िले में नहीं, हमने हर जगह जाकर रक्तदान करवाए। उसके साथ साथ मैं कोरोना काल में अपनी उपलब्धि मानता हूं कि हमने इतने दिनों तक दोनों टाइम ज़रूरतमंदों को भोजन उपलब्ध कराया, जो मैं अपनी बहुत बड़ी उपलब्धि मानता हूं। तीसरी उपलब्धि मैं मानता हूं कि हमने आज तक में अपने शहर में अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग चीज़ों को उठाकर 900 से ऊपर नुक्कड़ नाटक किए हैं, गांव-गांव जाकर नुक्कड़ नाटक किए हैं, जहां हमने बताया कि हमारे लिए पर्यावरण कितना ज़रूरी है, हमारे लिए नदी कितनी ज़रूरी है और हमारे लिए रक्तदान कितना ज़रूरी है। तो ये मैं अपनी उपलब्धियां मानता हूँ।
सरकार की ओर से या किसी जनप्रतिनिधि की ओर से आप लोगों को किसी भी तरह का सपोर्ट मिला हो?
नहीं, अभी मेरे हम लोग को सपोर्ट तो किसी तरह का नहीं मिला है उनकी तरफ से, लेकिन हाँ, हम जब भी जाते हैं कि हमें नुक्कड़ नाटक करना है या कुछ भी करना है, हम परमिशन के लिए जाते हैं, वो परमिशन हमें मिल जाती है, लेकिन हमें कहीं से और किसी भी प्रकार का भी सपोर्ट कहीं से नहीं मिला है।
आपका नाम?
मेरा नाम मुकेश सोनी है।
जो ये रक्तदान कराते हैं, क्या आप लोग खुद करते हैं कि आप दूसरों को आप रक्तदान करने के लिए प्रेरित करते हैं?
हम लोग खुद भी करते हैं और दूसरों को भी प्रेरित करते हैं रक्तदान करने के लिए, और यही कहते हैं कि अगर जो है रक्तदान करने से किसी की जान बचती है तो हमें जो है बचाना चाहिए और रक्तदान करना चाहिए।
आपका नाम?
हिमांशु शर्मा।
आरंभ रक्तदान के अलावा और कौन सा काम करती है?
रक्तदान के अलावा जैसे हमारा नुक्कड़ नाटक है, कई क्षेत्रों में जैसे अभी देख रहे हैं आप नशा के प्रति बहुत लोग जागरूक हो गए हैं, तो नशा के प्रति उनको करना जागरूक कि नशा ना करें, नशे से क्या-क्या दिक्कतें होती हैं, ऐसे हमारा नुक्कड़ नाटक का भी कार्यक्रम होता है।
आपकी इस समिति पे कितने लोग हैं?
टोटल हमारी समिति में 50 मेंबर्स हैं।
आपका नाम?
जी, मेरा नाम रोहित सिंह।
आप ये बताइए कि आप लोग इस कोरोना के दौरान आपने एक ऐसा कौन सा काम किया जिससे कि आपकी एक अलग पहचान दिखे?
इस कोरोना काल में आरंभ समिति के द्वारा शुरुआत में सबसे पहले सतना जिले में हम ही लोगों ने शुरुआत की थी भोजन वितरण की। जब पहला, पहले दिन जो है प्रधानमंत्री जी ने आह्वान किया था कि लॉकडाउन रहेगा, उसी दिन से आरंभ समिति ने लोगों को भोजन वितरण कार्यक्रम चालू कर दिया था हम लोगों ने। और उसके बाद हम लोग डेली तीन महीने तक ज़रूरतमंद लोगों के पास जाते रहे, जो प्रवासी मजदूर थे, जो सतना में रुकते थे। प्रतिदिन हम लोग 400 लोगों को भोजन करवाते थे।
कोरोना संक्रमण के दौरान और क्या-क्या किया आप लोगों ने?
कोरोना के दौरान हम लोगों ने जो प्रवासी मजदूर थे वो दूर से आ रहे थे, जिनके जूते चप्पल टूट गए थे, वो नंगे पैर अपनी यात्रा कर रहे थे, उनके पैरों में छाले पड़ चुके थे, उनके लिए हम लोगों ने जूते चप्पल की व्यवस्था की, वो भी निःशुल्क। और मैं कहना चाहूँगा कि हमारे सतना के लोगों ने इसमें हमारा साथ दिया और हम लोगों ने तीन हज़ार लोगों को नए जूते चप्पल वितरण किए। उसी के साथ जो लोग पैदल यात्रा कर रहे थे, हमें इस कड़ी धूप में हम बाहर नहीं निकल सकते, लेकिन वो लोग तपती धूप में छोटे-छोटे बच्चों को लेके अपने घर की ओर प्रस्थान कर रहे थे, तो हम लोगों ने उन्हें छाता भी दिया कि उनकी यात्रा में उनका साथ देगा और उन्हें धूप से बचाएगा।
आपका नाम?
जी कामनी पांडे।
आप पढ़ाई भी करती हैं?
जी।
किस क्लास में हैं?
मैं बीएड कर रही हूँ।
पढ़ाई के साथ साथ आप समाज सेवा भी करती हैं, कैसे मैनेज होता है सब?
जी ऐसा होता है कि पढ़ाई का अपना टाइम होता है, पर इसमें एक अलग ही आनंद होता है। जब आप ये करते हैं ना तो पढ़ाई के बाद टाइम निकल ही आता है, अपने आप मैनेज हो जाता है।
आपका नाम?
शगुन सिंह।
कितना समय आप इस समाज सेवा के लिए देती हैं, क्योंकि आप साथ में पढ़ाई भी कर रही हैं?
जी, तो पहली चीज़ तो ये है कि समाज सेवा में अपने आप को भी खुशी मिलती है और फिर जब हम किसी और के लिए करते हैं, उनको खुश देखने के लिए और पहली चीज़ तो ये आरंभ का मेन उद्देश्य है कि दूसरों की हेल्प करना। तो पढ़ाई भी अपने एक टाइम में हो जाती है, हमारे पास 24 घंटे हैं, अगर हम अपने समाज के लिए अगर 1 से 2 घंटा भी निकाल लेते हैं तो बहुत है हमारे लिए। और हम अपनी पढ़ाई भी साथ में और घर का भी और साथ में अपना इधर आरंभ का भी हो ही जाता है।
ये जो युवाओं की टोली गठित की गई है, ये इसको लगभग कितने समय हो गया?
ये 2 से 3 साल हो रहे हैं इसको और आरंभ में हम लोग 2 साल से हैं। मैं तो अपना बता रही हूँ कि 2 साल से हूँ और जहाँ तक मतलब पहले नुक्कड़ नाटक से लेकर अभी तक आरंभ जो भी काम करता आया है सब समाज सेवा के मतलब अधीन ही करता आया है।
अच्छा, आपका नाम?
जी सोनाली सिंह परिहार।
सोनाली जी, आप लोग जब फील्ड में काम करने के लिए जाती हैं तो आप लोगों को क्या कोई असहजता महसूस होती है?
नहीं, हमें ऐसा तो कुछ भी नहीं सहायता महसूस होती है। हम लोग सब मिलजुल के काम करते हैं, तो बस जो भी प्रॉब्लम होती है हम लोग सब साथ में मतलब उस चीज़ का सॉल्यूशन निकालते हैं, लोगों की मदद करते हैं।
आप लोगों को बजट का कोई प्रॉब्लम आता हो काम करने के दौरान?
नहीं, बजट का तो ऐसा कुछ भी नहीं प्रॉब्लम है अभी तो। क्या है, हम लोग थोड़ा थोड़ा मिलकर सब लोग मतलब इकट्ठा करते, कलेक्शन करते हैं उनसे।
आपके फैमिली के लोग क्या इसे अप्रिशिएट करते हैं या क्या कहते हैं?
देखिए, फैमिली के लोग ऐसा है कि मतलब मेरी फैमिली तो कभी भी मतलब किसी प्रकार का कुछ भी नहीं बोला, उनको तो बहुत ही खुशी होती है कि मैं एक मतलब मैं लोगों की मदद करती हूँ, लोगों की हेल्प करती हूँ, उनको भी खुशी मिलती है। और मेरी फैमिली भी दूसरों को बताती है कि मेरी बेटी ऐसा करती है, जाती है आती है, मुझे बहुत अच्छा लगता है, इसलिए अच्छा लगता है हमें भी।
आपका नाम?
जागृति द्विवेदी।
जागृति जी, आप ये बताइए कि आप जब से आरंभ से जुड़ी हैं, आप कैसा महसूस कर रही हैं? आप लोगों को क्या लगता है कि अभी आगे जाना चाहिए कि अपने वापस पढ़ाई में चले जाना चाहिए?
हमें तो यहाँ बहुत अच्छा लगता है। हम चाहते हैं कि जब तक साथ दें सबका।
कितना समय आप निकालती हैं आरंभ के लिए? सप्ताह में कितने घंटे आप आरंभ के लिए काम करते हैं?
जितना समय मांगते हैं उतना समय। और
अच्छा, मतलब जब जब मीटिंग होती है तब तक आप लोग आते हैं ना?
हाँ हाँ।
आपका नाम?
मेरा नाम सूर्यप्रकाश गुप्ता है।
अच्छा, आप क्या पढ़ाई करते हैं या जॉब करते हैं?
आ, मैं पढ़ाई भी कर रहा हूँ और साथ में जॉब भी कर रहा हूँ। जब भी टाइम मिलता है मैं आराम में रहता हूँ पूरा टाइम।
कैसे मैनेज करते हैं आप ये दोनों चीज़?
जॉब का तो एक टाइम होता है पर इसका कोई टाइम नहीं होता। इसमें आप सुबह से शाम तक लग रहा हो जब जॉब की जब जॉब का टाइम आता है तब जॉब में चले जाएँ।
आपका नाम?
राविन सिंह परिहार।
रावेंद्र जी, आप कब से जुड़े हैं?
मैं करीब एक साल हो गए।
एक साल हो गए। एक साल में आपने कैसा एक्सपीरियंस फील किया?
एक्सपीरियंस तो ऐसे बहुत अच्छा है और बस
कहाँ से आते हैं आप, कितने किलोमीटर दूर से?
यहीं बस स्टैंड से।
अच्छा, यहीं सतना बस स्टैंड में रहते हैं। अच्छा, आप पढ़ाई भी करते हैं?
जी पढ़ाई भी करते हैं।
आपका नाम?
जी मेरा नाम प्रदीप कुशवाहा है।
प्रदीप जी, आप कब से जुड़े हैं इस?
मैं आरंभ जब से चालू तब से मैं आरंभ के साथ हूँ।
अच्छा, आपको अब तक क्या जो सब आपने कई इवेंट्स किए हैं, सबसे टॉप इवेंट आप किसे मानते हैं जो आरंभ की एक उपलब्धि रही हो?
आरंभ की सबसे बड़ी उपलब्धि तो मैं यही रक्तदान के ऊपर मानूँगा क्योंकि जो हमारा रक्तदान है शायद सतना ज़िले में अव्वल है।
तो आपका नाम क्या है?
शिवेन चतुर्वेदी।
शिवेंद्र जी, आप हमें वो पांच उपलब्धियां बताइए जो आरंभ की एक पहचान बन चुकी हो।
आरंभ की सबसे बड़ी उपलब्धि तो यही है कि आज सतना ज़िले में आरंभ के द्वारा सोलह सौ पंद्रह सौ पचासी रक्तदान हो चुके हैं और लगातार आहार सेवा चलती रहती है। ज़रूरतमंदों को कपड़े भी दिए जाते हैं ठंडी के समय में और इसके साथ साथ इस कोविड नाइन्टीन में सभी आरंभ के सदस्यों ने मिलकर लोगों को गांव-गांव जाकर जागरूकता अभियान भी चलाया और उसके साथ साथ लगातार जब तक लॉकडाउन था तब तक और अभी भी सभी आरंभ के सदस्य मिलकर आहार सेवा चला रहे हैं और साथ साथ लोगों को भी ये प्रेरित कर रहे हैं कि आप भी ज़रूरतमंदों की मदद करने के लिए आगे आएँ।
आपकी इस टोली का एम्बिशन क्या है, लक्ष्य क्या है, कहाँ तक जाना चाहते हैं आप लोग?
देखिए, हर इंसान की सोच तो बहुत ऊंची होती है और आरंभ आरंभ तो आज ऐसा सोच रहा है कि हमें तो केवल इंडिया लेवल में नहीं बल्कि वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाना चाहते हैं। एक ऐसी बुक है गिनीज बुक, उसमें भी हम लोग अपना नाम लाने का प्रयास कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं हम लोग ऐसा एम्बिशन बना लिए हैं कि हम लगातार लोगों को प्रेरित करते रहेंगे कि हमें ज़रूरतमंदों की मदद करने के लिए आगे आना होगा, क्योंकि युवा ही आगे आएगा तभी ये संभव हो सकता है।
आपका नाम?
मेरा नाम विपिन कुमार सेन है।
आप विपिन जी ये बताइए कि आरंभ को कौन-कौन सी चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है? आप लोग क्या फील करते हैं कि हमें कहाँ पे कमी हो रही है, किस चीज़ की कमी हो रही है जिसके कारण हम आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं या हम लोगों को परेशानी हो रही है?
ये पहली बात तो ये कि जैसे कि आरंभ है तो कुछ समय में क्या है कि पहले जब शुरुआत हुई तो थोड़ा एक्सपीरियंस की कमी थी। आज हम लोगों के अंदर एक्सपीरियंस आ गए। कहीं कहीं ऐसा होता है कि कोई कार्यक्रम होता है तो सभी लोग होते हैं, लेकिन एक ऐसा मतलब पहली बार कोई चीज़ करते हैं तो उसका एक्सपीरियंस नहीं होता, तो शायद वो चीज़ उसमें कमी आ जाती है या फिर।
आपको हमारी ये रिपोर्ट कैसे लगी, आप अपनी राय हमारे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हम फिर मिलेंगे एक नई स्पेशल स्टोरी के साथ, तब तक के लिए आप हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।